Hi friends, welcome my YouTube channel. कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आप सबसे मेरी एक रिक्वेस्ट है जो मैं अपनी हर वीडियो में करती हूँ, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करें, मेरी वीडियोस को शेयर भी करें। जी फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लोगों के साथ शेयर करें, फैमिली के साथ शेयर करें अपनी। और अगर आपने मुझे सब्सक्राइब मेरे चैनल को किया है तो बहुत बहुत शुक्रिया। जी फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो सिंपल तरीके से आप अपने straightener के साथ कैसे अपने Curls कर सकते हैं और बहुत सिंपल तरीके से है आज की वीडियो। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और चलें अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो बात है, आपने अपने बालों को वॉश करना है, कंडीशनर करना है और अच्छे से आपने उनको कॉम्ब कर लेनी है। और मैं ऐसा ही करने लगी हूँ और फिर मैं आपको बताती हूँ। जी फ्रेंड्स, मैंने अपने बालों को अच्छे से कॉम्ब कर लिया है। कॉम्ब करने के बाद आपने सेंटर मांग निकालनी है तो आप सेंटर निकाल सकते हैं। मैंने साइड मांग निकाली है और साइड मांग में मैं आपको जो तरीका बताने लगी हूँ, बाकी बालों को आपने कवर कर लेना है। जी फ्रेंड्स, कॉम्ब कर लिया मैंने। कॉम्ब करके मैंने straightener पकड़ लिया और straightener को आपने अपने बालों में आपने ऐसे घुमाना है और आपने बिल्कुल स्लो नीचे ले आना है। ये देखें, जो आजकल Curls चल रहे हैं ये वो है, ठीक है। फर्स्ट ये हो गया। उसके बाद जो मैं इस साइड से आपको बता रही हूँ उन बालों को भी आपने कॉम्ब कर लेना है। जी फ्रेंड्स, ये एक साइड से मैंने ये आपको बताया, अब दूसरी साइड से भी मैं अपने बालों को निकाल रही हूँ। आपने जितने बाल लेने हैं वो आप देख लीजिएगा। बाकी बालों को मैं कॉम्ब कर रही हूँ और इन बालों को जिनको आपने निकाला है इनको फिर से कॉम्ब करके, ये मैंने बाहर की तरफ से Curls किया है, ठीक है, लेकिन इस साइड से जो आपने करना है वो अंदर की साइड पे करना है, ठीक है। अगर आपकी कटिंग है तो आपने ऊपर से बालों को स्ट्रेट लेके आना है और साथ ही आपने अंदर की तरफ उसको straightener को घुमा देना है। तो ये आपके जो Curls हैं ये जी फ्रेंड्स, ये मैं अंदर वाली साइड की तरफ आपको बता रही हूँ Curls, वो मैंने बाहर की साइड को किए हैं, ये देखें जी फ्रेंड्स, ये एक साइड से मैंने ऐसे Curls डाले हैं। अब मैं जो दूसरे साइड से डाल रही हूँ वो मैं आपको करके दिखा रही हूँ। आपने बालों को अपने घुमाना है अपनी फिंगर्स में। घुमाने के बाद आप यहाँ पे पिन भी लगा सकते हैं, सिंपल पिन। ये देखें, ये है जी, ये पिन लग गई है। अब आपने इन बालों को पकड़ना है और straightener करना है, लेकिन आपने इसको फ़ौरन से ओपन नहीं करना। वो इसलिए नहीं करना कि थोड़ा सा टाइम देना है कि वो आपके Curls बन जाएं। जी इसको ये भी गर्म है, इसको ठंडा होने दें। मैं अब आपको दूसरा स्टाइल बना के दिखाती हूँ। मैं इन्हीं बालों पे आपको बता रही हूँ, फ्रंट वाले। ये आपने कोई भी ब्रश लेना है, ठीक है, आप छोटा ले लें, बड़ा ले लें, अगर आपने मतलब के साइज़ में थोड़ा मोटा लेना है वो ले लें, आपने अगर उसको थोड़ा सा यानी कि डालना है। ये ब्रश पकड़ा है और ब्रश को मैं अपने बालों के अंदर अभी इन बालों को straightener करना है। आपने सारे बालों को करना है, जहाँ जहाँ आपके बाल हैं वहाँ straightener लगना चाहिए, यानी कि हीट पहुँचनी चाहिए।
जी। इसको थोड़ी देर करने के बाद जब आपको लगे कि बाल, फिर आप इसको आहिस्ता आहिस्ता ओपन करेंगे। ये देखें, ये सिर्फ ब्रश के साथ मैंने Curls किए हैं। जी फ्रेंड्स, ये मैं अब आपको ये वाली साइड का जो मैंने किया था उसको मैं ओपन करके दिखा रही हूँ। आपने पिन को निकालना है और ये देखें कितना ज़बरदस्त Curls बना है। सिर्फ आपने थोड़ी देर वेट करना है। आपने जब हीट देनी है उसके बाद इसको कूल होने के लिए छोड़ देना है, मतलब ठंडा होने के लिए। और ये Curls है। जी फ्रेंड्स, ये जो मैंने अभी आपको Curls करके दिखाया था, इन पे मैं कोई स्प्रे नहीं लगा रही। आप चाहें तो मतलब कि स्प्रे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इन पे स्प्रे नहीं लगा रही। अब ये जो नेक्स्ट आपको बताने लगी हूँ, इसको भी आपने कॉम करना है बालों को। कॉम करने के बाद ये देखें, ये जूड़ा पिन इसे कहते हैं, ठीक है, ये जूड़ा पिन है। और इसको जो आपने करना है वो मैं आपको बताने लगी हूँ। आपने कॉम करने के बाद, कॉम इसलिए करते हैं बार बार ताकि बालों में फिनिशिंग लुक आए, ठीक है। इसको आपने अपने बालों के अंदर ऐड करना है, ठीक है। उसके बाद आपने, ये मैं मिरर में देख के कैमरे में नहीं ये हेयर स्टाइल बना रही हूँ, आपने उसको जिग जैग करना है। जी फ्रेंड्स, ऐसे इसको आपने जिग जैग बनाना है और थोड़ा सा आपको डिफ़िकल्ट लगेगा, लेकिन आप प्रैक्टिस करेंगे तो कोई भी काम मुश्किल नहीं होता। जब तक आप उसकी प्रैक्टिस करेंगे वो आपको एक से दो दफ़ा मुश्किल लगेगा, लेकिन वो हो जाएगा। बस आपने ऊपर से इनको पकड़ के रखना है टाइट, ये बात आपने याद रखनी है। जी फ्रेंड्स, ये मैंने पूरे बालों में इसको कवर कर लिया, ये देखें। जी फ्रेंड्स, ये बालों को पिन में करने के बाद आप इसको सिंपल पिन के साथ कवर कर लें। ये देखें, ये मैंने इनको कवर कर लिया है और फिर मैं बाकी भी कर सकती हूँ, लेकिन अभी मैं आपको सिखा रही हूँ क्योंकि ये मैं छोटी सी वीडियो बनाना चाहती हूँ। और इसको आपने बालों को ऐसे straightener लगाना है। straightener आपका गर्म होना चाहिए।
ये अभी मैं पिन निकाल रही हूँ ताकि जो बाल हैं ना दूसरी साइड पे वो भी हो जाए, पिन के नीचे जो हैं। जी फ्रेंड्स, ये मैंने straightener कर ली है, लेकिन आपने इसको भी ठंडे होने के लिए छोड़ना है, एकदम से इसको भी नहीं ओपन करना। ये बात आप याद रखिएगा। ये मैं पिन इसके साथ लगा रही हूँ। अब मैं आपको ये मैं बाद में खोलूँगी। अब मैं लास्ट वाला आपको बता रही हूँ अपना स्टाइल। जी फ्रेंड्स, इसको मैं कॉम कर ली है। कॉम करके फिर आपने इसकी चुटिया बनानी है। जी फ्रेंड्स, ये मैंने चुटिया बना ली है। अब आपने straightener जो रखा हुआ है गर्म होना चाहिए, straightener ठंडा नहीं, पहले से ऑन होना चाहिए ताकि उसकी हीट कंप्लीट यानी कि आपके बालों पे आए। गरम straightener होना चाहिए। अब आपने ये straightener अपने बालों में, सारे बालों में जहाँ तक आपकी चुटिया है, आपने थोड़ी देर करना है। जी फ्रेंड्स, ये मैंने straightener कर ली है। जी फ्रेंड्स, आपने जिन बालों को आपने किया है, स्ट्रेट किया है, उसमें थोड़ी सी हीट होगी, वो गर्म है, आपने फ़ौरन से उसको ओपन नहीं करना। ये छोटी छोटी बातें हर चैनल पे नहीं बताते। तो अब मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया है। जो मैंने अभी ये वाला आपको बना के दिखाया था, इसको मैं ओपन करके आपको दिखाती हूँ। तब तक ये ठंडा हो जाएगा। जो मैंने अभी हेयर स्टाइल इसको बनाया है, तो ये आपने याद रखना है जी। इसको बिल्कुल आपने वैसे ही निकालना है जैसे आपने, जी ये देखें फ्रेंड्स, वाह ज़बरदस्त। ये देखें जिग जैग बन गया है। जी फ्रेंड्स, ये देखें कितना प्यारा जिग जैग बन गया है। आप इसको ओपन भी कर सकते हैं और आप इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं, ठीक है। ओपन करने के लिए आप इसको यूं थोड़ा सा, ये देखें, आप इसको ओपन कर लें।
या आप वैसे ही रख लें, वो आपकी अपनी चॉइस है। लेकिन मैं बहुत हैप्पी हुई हूँ, इसको हो गया। लेकिन ऐसे ज़्यादा मतलब कि ओपन हो के ये ज़्यादा हो गए। अब ये वाली जो लास्ट हेयर स्टाइल है इसको मैं ओपन कर रही हूँ। हाँ जी, ये ठंडा हो गया है, ये बाल ठंडे हो गए हैं। इस चुटिया को मैं ओपन कर रही हूँ, ये देखें, ये ज़िगज़ैग आ गया। ये स्टाइल जो मैं आपको बता रही हूँ ये आजकल बहुत इन है। इसके लिए आपको एक प्रॉपर वो ख़रीदना पड़ता है। ये क्लिम्पिंग हो गया, ये क्लिम्पिंग हो गए हैं, ठीक है। और ये भी देखें, लेकिन ये जब बंद था तब ज़्यादा प्यारा लग रहा था। जी फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो, ये थी आप लोगों के लिए, सबके लिए मेरी थोड़ी छोटी सी टिप आप सबके लिए। और अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लाइक भी कीजिएगा। Thank you so much.